हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं हरसिंगार के प्लांट्स के बारे में। दोस्तों, दुर्गा पूजा का समय चल रही है। इस समय हरसिंगार के प्लांट्स हम लोग जो पहले से तैयार करके रखते हैं, उस प्लांट्स में हमें क्या करना होता है जिससे हमारा फ्लावरिंग बहुत ही अधिक मात्रा में देती है। तो दोस्तों, ये हमारा जो हरसिंगार का आप प्लांट्स देख रहे हैं, ये बहुत ही अधिकाधिक फूल दे रही है और इस फूल को हम लोग दुर्गे माता पर चढ़ाते हैं, क्योंकि ये फूल हर रोज़ समय से खिलती है और इस फूल खिलने का समय क्या है? रात। ये रात को अच्छी तरह से फ्लावर खिलती है, जो आप देख सकते हो कि हमारा फ्लावरिंग कितने अधिक मात्रा में लगी हुई है। दोस्तों, इसको मैंने इतना अच्छी तरह से कट किया था, जिसकी वजह से ये प्लांट्स बिल्कुल गोल गोल आकार की तरह है और इसमें गुच्छे की गुच्छे फूल आ रही है। जैसे कि आप देख सकते हो कि ये कितने गुच्छे हैं, इसमें कितने गुच्छे हैं और कलियाँ भी उतना ही लगी हुई है, जो आप हमारे पौधे को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये चारों तरफ़ फूल ही फूल खिल रही है। तो दोस्तों, इसको हरा भरा और अच्छे रखने के लिए आपको करना क्या होता है, तो मैं आपको आज जानकारी दूँगी अच्छी तरह से, क्योंकि ये हमारे हरसिंगार का जो प्लांट्स है, इसको आप केयर अगर करते हो तो ये आपको पौधे में फूल तोड़ते तोड़ते आप थक जाओगे। अगर आप नहीं तोड़ पाओगे दोस्तों, तो ये क्या होता है, ये फूल का राज क्या है कि ये फूल रात में अगर खिलती है तो ये सुबह होते होते सारे फूल अपने पौधे से अपनी कलियाँ टूटकर गिर जाती है। इनके फ्लावरिंग मतलब कि गिर जाती है और ये फ्लावरिंग जब गिर जाती है तो एक भी पौधे में फूल नहीं लगी मिलेगी। फिर दोबारा आपको रात में ही ये फ्लावरिंग खिलती है। तो दोस्तों, आप देखिए ये कितने अधिक मात्रा में इसमें फ्लावर लगी हुई है और मैंने इसको एक बार अगर हिला देती हूँ तो ये सारे फूल नीचे झड़कर गिर जाती है। इसमें किसी तरह का ताकत नहीं लगती है फूल को तोड़ने में, क्योंकि ये फूल बहुत ही खूबसूरत और अच्छे लगते हैं। इसमें गंध बहुत ही अधिक मात्रा में है और ये फूल कटिंग से भी लग जाती है। आप अगर जड़ से लगाना चाहते हो तो जड़ से भी लगा सकते हो। और मैंने एक गमले में भी लगा कर रखी हूँ जो आपके नज़र के सामने है। और ये हमारा 12 से 14 इंच का गमला है, इसमें मैंने लगाकर तैयार की हूँ। ये बहुत ही सुंदर फूल देते हैं और इनके जब अगर आप ध्यान नहीं रखोगे दोस्तों तो इनकी पत्तियाँ क्या होती है, पीले पड़ने लगती है या कि इसके कीड़े खाने लगती है।
अगर पौधे पर कीड़े का अटैक होने लगती है तो आपको करना क्या होगा, किन कौन सा ट्रीटमेंट आप करोगे जिससे आपका पौधे हेल्दी और स्वच्छ नज़र आएगी। तो मैंने आपको दिखा रही हूँ कि इनमें फ्लावर कितना ही अधिक मात्रा में लगी हुई है और इसको छूते ही ये पौधे से फूल झड़ जाती है, क्योंकि ये पौधे फूल का श्राप है कि ये रात में खिलेगी और सुबह होकर ये पौधे को छोड़ देगी। लेकिन दोस्तों, उतना ही ये दुर्गा माता का प्रिय फूल है। ये फूल बहुत ही बढ़िया और अच्छे हैं। आप सभी अपने अपने घर पर लाकर लगा सकते हैं, नहीं तो इसका कटिंग भी आप लगा सकते हो। तो मैं आपको दिखाऊंगी आपको इसमें डालना क्या है। तो ये हमारे है आलू। आलू का छिलके को आपको यूज करना है पौधे पर, क्योंकि आलू के छिलके में हमारा सारा विटामिन एलिमेंट्स इसमें मौजूद रहती है। तो आपको डालना कैसे है, ये नहीं कि आप आलू को छील लें और छीलने के बाद आप कच्चे आलू को डाल दें। दोस्तों, इस तरह से मैं आलू को छीलकर सुखा ली हूँ, आप भी इसको सुखा लें, क्योंकि ये हमारे जो इस तरह से हमारे ये छिलके हैं जो मैंने आपको सुखाकर दिखाई हूँ, ये बहुत ही बढ़िया तरह से पौधे पर काम करती है और ये पौधे को रिस्पॉन्स दिलाती है। तो आप इसको स्टॉक भी कर सकते हो और नहीं तो आप इसको डायरेक्टली डाल भी। तो दोस्तों, हम आपको इसको डालने के बारे में बता रही थी। तो आप इसको डालना कैसे है, किस तरह से डालना है, क्योंकि इसमें पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम ये सारे पदार्थ इसमें मौजूद हैं। जैसे कि हम लोग खाद बनाकर डालते हैं या वर्मी कंपोस्ट डालते हैं, उसी तरह से आप इकट्ठा कर इस तरह से आलू के छिलके को इकट्ठा कर ले और इकट्ठा कर कर आप छिलके को कम से कम एक सप्ताह धूप में सुखा ले। अच्छी तरह से अगर धूप में करकरा होकर सूख जाती है तो आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। इनकी फर्टिलाइज़र भी बनाकर आप डाल सकते हो। तो आपको डालना कैसे है सो मैं आपको आज दिखाती हूँ। सबसे पहले आप गमले में इनकी मिट्टी को गुड़ाई करना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि मिट्टी को किस तरह से आपको गुड़ाई करना है। तो ये हमारा पूरी अच्छी तरह से मिट्टी जकड़ कर बैठी हुई है। तो ये हमारे पौधे के नीचे जो भी इनके जड़ हैं उसको आप गुड़ाई कर ले। मिट्टी को जब हम गुड़ाई कर लेते हैं दोस्तों, फिर मिट्टी को आप साइड कर लें, क्योंकि थोड़ा सा हम मिट्टी को साइड अगर करते हैं और इससे हम प्लांट्स पर, तो दोस्तों इस तरह से हम प्लांट्स पर डालते हैं, क्योंकि आप सुखाकर अगर डालते हो तो आपका मिट्टी का उर्वरता ज़्यादा बढ़ाती है। ये आलू पोटेशियम को पूरा अच्छी तरह से पूर्ति करती है और पौधे को न्यूट्रिशन प्रदान करती है। फिर आप क्या करें, इसको आलू के छिलके को डालने के बाद आप मिट्टी से उसको दबा दें। अगर आपकी मिट्टी गिल्ली है तो आप पानी बिल्कुल भी ना डालें। अगर आपका मिट्टी बिल्कुल भी गीली नहीं है तो आप डाल सकते हो। तो हम आपको दिखाते हैं। इस तरह से हम छिलके, जैसे कि आलू के छिलके को मैंने फर्टिलाइज़र बनाकर रखी हूँ तो आपको मैं डालकर इसको दिखाती हूँ, क्योंकि ये मैंने आपको छिलके को डालकर दिखाई हूँ सुखाकर। अब इसके पानी को मैं फर्टिलाइज़र बनाकर आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि मैंने कई दिनों से छिलके को तैयार कर कर रखी हूँ। और इस तरह से जब आपके पौधे का पत्तियाँ पीले पड़ने लगती है तो इसको ये रोकने की काम करती है। तो आपको इसको डालना है। पौधे पर आप ये लिक्विड को डालकर देखिए, काले पानी को डालकर देखिए, तब आपका प्लांट्स बहुत ही हेल्दी और अच्छे हो जाएँगे और अधिक फूल मिलेंगे। क्योंकि जो पत्तियाँ अगर पीली पड़ने लगती है, वो पत्तियाँ आपका पीली पड़ना रुक जाएगी। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से जड़ में डाल दे रही हूँ, क्योंकि इस तरह से आप भी डालो और आपका प्लांट्स बहुत ही बढ़िया और हेल्दी फूल देगी। तो मैंने देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप फ्लावर देख सकते हो कि कितनी बड़े साइज़ में और अच्छे खिले हैं। और इस तरह से आप अगर घर पे छोटे-छोटे पौधे अपने गमले में तैयार करते हैं तो आपको मार्केट से खरीद कर लाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और जब इस तरह से हमारे पौधे की पत्तियाँ पीली पड़ती है तो आप हर पत्ते को निकाल कर फेंक सकते हो, क्योंकि अगर इसमें लगे हुए रहेगी तो ये क्या होगा, पत्ती धीरे धीरे सड़ेगी और एक से दूसरे को नष्ट करेगी। तो आप इसको दूर रखें, इससे अच्छा आपका प्लांट्स बहुत ही सुंदर और अच्छे दिखेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो कि ये कितने बड़े हो चुके हैं और ये बिल्कुल गमले में लगी हुई है और हमारा प्लांट्स यहाँ पर फूल से लदी हुई है, क्योंकि जब हम फूल तोड़ते हैं तो बहुत सारे फ्लावर निकलते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि ये प्लांट्स जब हमारा हरा भरा और इसको लगाने के बारे में मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि अब हम आपको दिखाते हैं कि दुर्गे पूजा में ये जब कलश बैठती है तो ये कलश क्या होती है इसके बारे में मैं कुछ बताती हूँ।
चिरहु मुदारी पहचानी हर्ष विषाद हृदय अकुलानी। जीति को सकै अजय रघुराया माया ते असि रचि ना जाए। सीता मन विचार कर नाना मधुर बचन बोलऊं हनुमाना। रामचंद्र मुनि बरने लागा सुनत ही सीता कर दुख भागा।
क्योंकि ये ज्वार जो मैंने घर पे कलश बैठाकर इसको लगाई हूँ, इस ज्वार के बारे में भी आप जानते होंगे।
लागी श्री सरवन सरवन मन लाई आदहु ते ते सब कथा सुनाई। सरवन सरवन मित्र जेहि कथा सुहाई कहीं सो प्रगट होती किन भाई।
लेकिन ये जब दुर्गा माँ इस पर स्थापित होती है और ये कलश पर स्थापित होती है तो यहाँ पर हम लोग हर श्रृंगार का फ्लावर का माला पहनाते हैं।
तब हनुमत निकट चले गऊं फिरी बढ़े मन विस्मय भय। रामदूत रामदूत मैं मातु जानकी शक्ति समर्थ करुणा निधान की। यह मुद्रिका यह मुद्रिका मातु मैं आनी दिन राम दिन राम तुम्ही कहाँ।
जब आपके घर पर अधिक फूल खिलती है तो इस तरह से आप अपने घर पर माला बनाकर पहना सकते हैं, क्योंकि मैंने जो घर पे ज्वार लगाई हूँ, इसमें बहुत ही खूबसूरत तरह से ये उगे हैं और आप देख सकते हो कि कितने घने रूप से उगे हैं।
सही दानी। नर बानर ही संग कहूँ कैसे कैसे कही कथा मैं संगीत जैसे। दोहा कपि के वचन सो प्रेम अनुज उपजा मन विश्वास। जाना मन क्रम वचन यह कृपा सिंधु करदास। हरिजन जानी प्रीति अति गाढ़े सज सजल नयन पुलका वल पुलका वली बाढ़े।
तो दोस्तों, आप हरसिंगार का फूल की माला बनाकर आप इस कलश पर स्थापना करिए और इससे आप ढेरों लाभ पाइए।
उड़त उड़त जह जलधि हनुमाना भयउ तात मैं तास मैं कहूँ जल जाना।
तो दोस्तों, हमारा वीडियो अगर पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना।
अब कहूँ कुशल जाऊँ बलिहारी अनुज सहित सुख।